तो सुप्रिम कोट ने 29 अक्टूबर से औयोध्धा विवाद में रोजाना सुनवाई करने का आदेश भी दिया है ऐसे में बढ़ चड़ कर ये दावा भी किया जाने लगा है कि राम मंदिर के निर्मान में अब ज़्यादा वक्त नहीं है सुप्रिम कोट के फैसले के बाद बीजेपी सांसत सुप्रिमनयम स्वामी ने दिवाली तक राम मंदिर निर्मान का काम शुरू होने की उमिद जदाई तो बीजेपी नेता विने कटियार ने दावा किया कि राम मंदिर बीजेपी के लिए चुनावी मुद्दा ना होकर हमेशा से भावनात्मक मुद्दा था हालाकि इन तमाम दावों के बीज अयोध्या विवाद में रामलला के पक्षकार और पुजारी सतिंद रुदास ने सरकार को दो टूक सुना दी सरकार पर अध्यादेश लाने का दबाव बना रही विश्वय हिंदू परिशद ने भी साफ किया कि अब इस राम मंदिर को लेकर और देर बरदाश्ट नहीं की जाएगी सुप्रीम कोट के फैसले से पहले अयोध्या विवाद के मुस्लिम पक्षकार हाजी महबूब के रुख में भी बड़ा बदलाव दिखा और अब खबर समझे कि क्यों दावा किया जा रहा है कि अयोध्या विवाद में सुप्रीम फैसला राम मंदिर के हक में आएगा तो इस तरक के पीछे साल 2010 का इलावद हाई कोट का फैसला है अब इलावद हाई कोट ने मालिखाना हक तैक करते हुए विवादित जमीन को तीन बरावर हिस्सों में बातने को कहा था विवादित जमीन, राम लला, निर्बोही अखाडे और मुस्लिम पक्ष में बराबर बातने को कहा गया था अयोध्या की खुदाई में वहां मंदर के और शेश पाई गए मालिकाना हक विवाद में ये तक्थ बिहत काम का साबित होगा और जमीन विवाद माने जाने पर सरकार के लिए भी विवादित जमीन का अधिग्रहन भी आसान हो जाएगा